ये है इंदू ब्रोडकास्टिंग प्राइविट लिमिटेड और आप देख रहे हैं इंडियन नियूज हर पल हर शन हर सच श्रावन मास का दूसरा सुमवार शिव भक्ती और आस्था से भरा है दुर्ग शहर के शिवनात तट परस्थित शिव मंदिर का बड़ी संख्या में श्रधालू पूरी आस्था और विश्वास के साथ मंदिर पहुश रहे हैं कई भक्त नदी में सनान करने के बाद मंदिर प शिवारों की संख्या में लोग पट्टी की भावना से आ रहे हैं चल अपित कर रहे हैं और यहां के महराज से अपसे रुबरू कराएं आज सावन के दूसरा सब्ता है आज अमोश्या है और सौमतिया मोश्या सावन में 35 वर्स के बाद आई है और अधिक मास में 1919 के बाद बेशे संख्या पूच्वा आज या में और संख्या मोश्या का अलग मैत होता है क्योंकि शूम्मार को जब भी हमोश्या आती है तो उस दिन विशस परगा की पूजा होती ए यह उनने पित्रों के मोश्य के लिए फल्ध आईत है और आज की जो ऑंतिया मश्या है झींकिए जाता है। भगवान शिव को आज दिल का दान करने से जिस्वेक्ति के पित्र मोक्ष हो जाते हैं। पित्र दोस्य पुन रूप से आज पुन रूप से पित्र दोस्य का समय हो जाता है। पानी जल बढ़ते जा रहा है और पाइज से पब्लिक आरी है तभी तो भगवान है इस आस्ता का सहलाब जल कर भी है इसलिए नाम दशिवनाथ नाम तो शियुनात है इसलिए आस्ता के सहलाब में लुगों के सहलाब उम्रक प्राएं पंडिस शुक्रदाब शुक्ला हम यहां कुछ लोगों सभी पुछेंगे जो जल अपर कन्याय बाबा बोले नाथ जी कुछ जी बताएंगे सावन का हमारे लिए एक मिला के समाने जो इस बार साट वर्सों साट दिनों का सावन मनाया जा रहा है तो काफी धूमधाम से हर जग के नाम से जाना जाता है और इस बार दुरूभ सहर वासियों ने जी भख्तो ने और महाकाल भख्तों ने ये निन्हे लिया है कि इस बार महादेव की पलकी निकाली जा दी है जो पहली बार अब उसकी तैयारी में सब लगे हुए हमारे जीबिख्त भाई लोग और हम सब मि महावल दुरुग में बाबा महाकाल की पालकी में रहेगा, बावे संख्या में सीवभक्त पालकी यात्रा में निकलेंगे, और विसेस उजयन्त की जो महाकाल की धुन का प्रयोक करेंगे, और वो रेली निकलेगी हमारी महाकाल की पालकी निकलेगी अग्रेसेंट चौक से ये पडेल चौक रखे भव्यता रहेगी काफी तयारी अभी एक महने पहले से आराम हो गई है एक बैठक उसकी संपन हुई है कल और सारे सुभक्त मिलके अपने समय के हिजाब से बैठक रख रहे हैं और भव एयोजन का उमीद रखते हैं आप इस मंदिल के सब्सक्राइब है मैं दुरुग में सुभक्त के नाम से थोड़ा साथी वाला है हमारा जहां पर हम माश्युरात्री बरभ शूलिन मनाते हैं कजी वर्स हो चुके हैं और जहां भी सुजी का मंदिर है जो वाला है वह उसमें यह कहना चाहेंगे कि सावन का पर भोले बाबा का है और उनी के तांड़ा नित्र करते हैं और उसके वर्सा होती है बिली चमकती है यह सब भोले बाबा का है तुकि जो की हैंुआरे ठोश्टर जो भी बोल दो महादेव है और उनका सेल्पी उनके हिताब से हो और अपने जीवन को सिरक्षित रखते हुए वो काम करें मैं यही संदेर देना चाहूंगा कि बोले बागा की भक्ति अपार रूप से पिया जाए लेकिन अपना ये जोखिम में डाल के कोई काम ना करें सावन का दुस्षा पर्व है इस बस सावन दो मन्त का रहेगा और मैं आपको बता तूँ कि यह दुरूग से लगा हुआ यह सुनात हदी है जो मंदिल है और अभी देखा जाएगा हर सौंबार में जैसे भक्तों की संक्या और और बढ़ते जाएगी न्यू वीडियोज की अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें इंडियन न्यूस को और बेल आइकन को दबाएं